studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
जम्मू कश्मीर भारत का सही मायने में स्वर्ग, जिसको कहा जाता है कि अगर आप यहां नहीं गए तो आपने धरती पर स्वर्ग को नहीं देखा। लेकिन आप जम्मू कश्मीर के बारे में जब जानते हैं, जब पढ़ते हैं, तो और भी कई सारे इश्यूज आपके ध्यान में आते हैं। उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट जो इशू है धारा 370, आर्टिकल 370, जो लगातार काफी समय तक भारत के इतिहास में और भारत के पॉलिटिकल सिस्टम में अपनी जो वैल्यू है उसको बनाए रखा, चर्चा में अपने आप को हमेशा बनाए रखा। लेकिन 2019 में हमारी पार्लियामेंट ने 370 को रिमूव कर दिया और उसके साथ में ये कहा कि जम्मू कश्मीर अब भारत का पूरी तरीके से क्या हो गया, उसका विलय हो गया है। तो ये जो डिसीजन था उसको Supreme Court में चैलेंज किया गया है कि जो एक्शन लिया गया था इंडियन पार्लियामेंट के द्वारा वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो उस डिसीजन को लेके और उसके पिटिशन के ऊपर में हाल फिलहाल में Supreme Court के अंदर में सुनवाई चल रही है। और जब ये सुनवाई चल रही है तो बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो आपको जाननी चाहिए, जो आपको पढ़ना चाहिए। तो डिटेल में जानते हैं आखिर ऐसी क्या बातें हुई हैं, भारत सरकार ने ऐसा क्या बयान दिया है, ऐसा क्या जवाब दिया है Supreme Court के अंदर में, जो आपके एग्जाम के लिए और आपकी जनरल नॉलेज के लिए, दोनों के लिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। डिटेल में जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन आगे चलने से पहले studyiq ias एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए लेकर आया है। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं और आप किसी बैच में ज्वाइन करना चाहते हैं तो इससे बेहतरीन मौका आप सभी को नहीं मिलेगा। मात्र 28,000 रुपये में आपको एक ऐसा बैच मिल रहा है जिसमें आपकी UPSC की पूरी तैयारी का ध्यान रखा जाएगा। लेकिन ये ऑफर सिर्फ आज रात तक ही वैलिड है। आप एनरोल कर लीजिए PRT live code use करके, वरना इसका प्राइस दोबारा से बढ़ जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत में जम्मू कश्मीर हमेशा से सेंटर ऑफ अट्रैक्शन भी रहा है और सेंटर ऑफ डिबेट भी रहा है अन्य अन्य कारणों से। और उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट जो कारण है वो है आर्टिकल 370, जिसको लेकर, जिसकी कॉन्स्टिट्यूशनल कहते हैं ना कि जिसको रिमूव किया गया, उस डिसीजन की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को लेकर क्या है, Supreme Court में सुनवाई चल रही है। अब ये डिसीजन कब लिया गया था? इंडियन पार्लियामेंट ने 2019 में जो उस समय का जम्मू कश्मीर है उसको रीऑर्गेनाइज किया था। क्या मतलब है रीऑर्गेनाइज करने का?
एक तो 370 को रिमूव किया गया, साथ ही उसी के साथ में क्या हुआ था, आर्टिकल जो 35 कैपिटल ए वो भी रिमूव हुआ। और सिर्फ हमने इन्हीं को रिमूव नहीं किया, हमने जम्मू एंड कश्मीर को भी क्या किया था, रीऑर्गेनाइज किया। हमने दो अलग अलग यूनियन टेरिटरी के अंदर में जम्मू कश्मीर को डिवाइड कर दिया, एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख। और लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है वो कंप्लीट यूनियन टेरिटरी है, लेकिन जम्मू कश्मीर के अंदर में एक एक्स्ट्रा चीज क्या है कि वो यूनियन टेरिटरी होने के साथ साथ में यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा भी है। लेकिन जब से क्या हुआ है, रिमूवल हुआ है, अभी यहां पर इलेक्शन नहीं हुआ, यानी कि अभी यहां पर एलजी के थ्रू ही क्या हो रहा है, गवर्नमेंट को चलाया जा रहा है। तो यहां पर दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। Supreme Court के अंदर में एक चैलेंज ये है कि ये जो डिसीजन लिया गया था, जो एक्शन लिया गया, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल वे में लिया गया। इसलिए क्या है, जो डिसीजन 2019 में गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया था उसको नल एंड वॉइड घोषित करना चाहिए। उसी पिटीशन में एक और आर्टिकल, मतलब एक और कंटेंशन है, वो क्या है कि जम्मू एंड कश्मीर पहले एक पूरा स्टेट हुआ करता था, लेकिन 2019 के बाद में उसे स्टेट की जगह पर क्या किया गया, यूनियन टेरिटरी बना दिया गया। अब जैसे कि हम बात करते हैं डेमोक्रेसी की, तो वहां पर पावर को डिस्ट्रीब्यूट करने की बात करते हैं, लेकिन यहां पर क्या हुआ है, पावर को वापस ले लिया गया, स्टेट की ऑटोनॉमी जो थी उसको वापस ले लिया गया है। तो इस चीज के ऊपर में सुनवाई करते हुए कल की बात है, जो हमारे chief justice of India Chandrachud ji, उन्होंने कहा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि डेमोक्रेसी को रिस्टोर करना, और डेमोक्रेसी को रिस्टोर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस स्टेट का जो जम्मू एंड कश्मीर जिसको यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है, उसको दोबारा से क्या किया जाए, स्टेट बनाया जाए, नॉर्मल होगी। लेकिन एक एग्जैक्ट टाइम अभी हम नहीं बता सकते, क्योंकि और भी सिक्योरिटी के कंसर्न जो, क्योंकि वो बॉर्डर स्टेट है और बॉर्डर स्टेट के अपने अलग अलग क्या होते हैं, कंसर्न रहते हैं। ठीक है, तो ये कहा कि कोई टाइम लाइन हम नहीं बता सकते, हम साथ में ये भी नहीं बता सकते कि कौन से डेट को इलेक्शन कराया जाएगा, क्योंकि इन सब चीज़ों के पीछे सिर्फ एक ही डिसीजन नहीं है, बहुत सारे अदर फैक्टर्स भी क्या है वहां पर रहते हैं। और ये कोशिश की जाएगी कि स्टेबिलिटी को कैसे यहाँ पर इंश्योर किया जाए। सवाल जवाब के अंदर में सरकार ने हलफनामा दिया कि अगर आप देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर में जो टेररिज्म है, जो मिलिटेंसी है, वो लगातार क्या हुई है, कम हुई है। जम्मू एंड कश्मीर में पीस आ रही है, जम्मू एंड कश्मीर में स्टेबिलिटी आ रही है, लोग खुलकर अपने जीवन को जी पा रहे हैं। और यह भी कहा गया कि आने वाले समय में लोकल बॉडी इलेक्शन हो, चाहे पंचायत के इलेक्शन हो, चाहे म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन हो, इवन चाहे आपके जो वहां के लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन है, उनको भी जल्द से जल्द कराया जाएगा। तो जो मैंने आपको अभी बताया कि एग्जैक्ट टाइम हम नहीं दे सकते हैं कि कब स्टेटहुड दोबारा से दिया जाएगा, लेकिन हाँ, हम ये एश्योर करते हैं कि ये टेम्पररी प्रोविजन है, परमानेंट प्रोविजन नहीं है।
ये चीज याद रखिएगा। और Supreme Court ने भी कल ही ये कहा था कि हम कोई आपको पुश नहीं करना चाहते, आपके ऊपर में कोई प्रेशर नहीं बनाना चाहते कि आप नहीं इतने टाइम के अंदर में क्या करिए, स्टेट दोबारा से बनाइए, क्योंकि इस चीज को हर कोई समझ रहा है कि नेशनल सिक्योरिटी का मामला भी यहां पर क्या होता है, कनेक्ट होता है। ठीक है, क्योंकि ये कहा गया कि कंसिस्टेंट और रिपीटेड डिस्टर्बेंस हो रहा है, जिसके कारण में क्या है, हमें और लंबा समय भी लग सकता है, हो सकता है थोड़ा सा समय लगे, लेकिन ये चीज है कि यहां पर 3 इलेक्शन होने, पंचायत, म्यूनिसिपैलिटी और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के, और वो जल्द से जल्द यहां पर इलेक्शन कराए जाएंगे, जिससे यहां पर डेमोक्रेसी को लेकर आए। ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया और यही सारी की सारी चीजें चल रही हैं। लेकिन एक और पॉइंट नोट करेगा, कोर्ट ने एक और बहुत चीज क्लियर करी है कि आपकी सारी बातें सही हैं कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में बहुत अच्छी चीजें हो रही हैं, इन्फिल्ट्रेशन कम हुआ है, टेररिज्म कम हुआ है, यहाँ पर क्या हुआ है, इंसिडेंट्स ऑफ टेररिज्म भी कम हुए हैं, इन्वेस्टमेंट भी आ रहा है, लेकिन हम इन सब चीजों से क्या होंगे, इंपैक्ट नहीं होंगे, हम जो आपका डिसीजन उसको कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पर चेक करेंगे। देखिए एक बात समझिए, आपने कोई एक्शन लिया, उस एक्शन के कोई आउटकम आए हैं, तो आउटकम बहुत अच्छा है, लेकिन हम जो चेक कर रहे हैं वो क्या चेक करेंगे कि ये जो एक्शन लिया गया था क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग लिया गया था या नहीं लिया गया था। ये क्लैरिटी भी आपको समझ में आनी चाहिए, इसीलिए मैंने आपको समझाया। तो आर्टिकल 370 है क्या, ये चीज समझिए कि हमारे देश में हर एक हिस्सा क्या है, हम बराबर की तरीके से रखते हैं। और आप सभी जानते हैं जब भारत देश आजाद हुआ तो अंग्रेजों ने एक बहुत ही अच्छी चाल खेली थी, क्या कि अलग अलग रियासतों में आजाद किया, तो इंटीग्रेशन का काम हो रहा था। तो उस इंटीग्रेशन प्रोसेस के अंदर में जम्मू कश्मीर जब भारत के साथ में उसका विलय हुआ, इंटीग्रेशन हुआ, तो वहां पर एक टेम्परेरी प्रोविजन भी क्या किया गया था, ऐड किया गया था, जिसको हम बोलते हैं 370, आर्टिकल 370, जो कि अक्टूबर 1949, 17 अक्टूबर 1949 को ऐड किया गया था, जिसने क्या किया था, एक स्पेशल प्रोविजन ऐड किया था कि भाई जम्मू कश्मीर अपनी खुद की कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बना सकता है और वो अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन बना सकता है, यानी कि ये पावर वहां पर दी गई उनको। और ये जो ड्राफ्ट के लेकर आया गया था, किसके द्वारा लेकर आया गया था, गोपाल स्वामी अयंगर जी के द्वारा लाया गया था, जिसको पहले आर्टिकल 306A बोलते थे, बाद में क्या होता ये 370 के नाम पे फाइनल रूप में हमें देखने को मिलता है। ठीक है, तो 370 के तहत में क्या हुआ था ये भी पॉइंट आउट करिएगा। जम्मू कश्मीर एम्पावर्ड था वो कहने के लिए कि भाई कौन से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स जम्मू कश्मीर में लागू होंगे। जम्मू कश्मीर एम्पावर्ड था अपनी कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली बनाने के लिए और कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के तहत में क्या अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए भी। लेकिन यह भी चीज याद रखिएगा, क्लॉज 3 आर्टिकल 370 का अपने आप में कहता है कि इस किसी भी प्रोविजन को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या कर सकते हैं, अमेंड कर सकते हैं। और जम्मू कश्मीर के ये आने के बाद में, और आप सभी जानते हैं एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर आया कब, 1954 के अंदर में, जिसके तहत में क्या है आर्टिकल 35 कैपिटल ए भी आया। अब ये बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग है, समझिए 370 के तहत में स्पेशल प्रोविजन, स्पेशल पावर दी गई। अब ये 1954 में जो आर्टिकल 35 कैपिटल ए आया, इसने क्या किया, कुछ स्पेशल राइट्स दिए किसको? जम्मू कश्मीर के लोगों को। और इसके साथ में उन्होंने बाहर के बहुत सारे लोगों को क्या किया, रेस्ट्रिक्ट किया। जैसे आर्टिकल 35A empower किसको कर रहा था? जम्मू कश्मीर के लेजिस्लेटर को, वहां के विधानसभा को, कि वो डिसाइड कर सके कि परमानेंट रेजिडेंट कौन है, परमानेंट निवासी कौन है जम्मू कश्मीर के, और उनको फिर क्या स्पेशल राइट दिए जाएं और प्रिविलेजेस दिए जाएं। एक तरीके से मोटा मोटा हम जब बात करते हैं तो प्रिविलेजेस और राइट्स क्या, कि भाई जॉब के अंदर में वहां के रेजिडेंशियल का, प्रॉपर्टी परचेज के अंदर में वहां के रेजिडेंशियल का, ये कुछ प्रकार के स्पेशल राइट्स है जिनको हम आर्टिकल 35 कैपिटल ए के तहत में भी पढ़ते हैं। तो इसको भी क्या है, जब 370 को हटाया गया तो 35 कैपिटल ए को भी क्या किया गया, हटाया गया। ठीक है, तो एक और पॉइंट नोट करिएगा, सीजीआई साहब ने एक और बात बोली कि जब 35 कैपिटल ए था तो बहुत सारे फंडामेंटल राइट्स क्या हो रहे थे, हट रहे थे। फॉर एग्जाम्पल 16 सब क्लॉज 1, उसको नुकसान पहुंच रहा था कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर में सिर्फ उन्हीं को जॉब मिलेगी जो क्या है, वहां के निवासी हैं। ये क्या है, राइट। दूसरा, जो आपकी मूवमेंट है उसको क्या मिला वहां पर, क्या नाम है, उसको भी आपने रेस्ट्रिक्ट कर दिया। देख सकते हैं, प्रॉपर्टी आप परचेज नहीं कर सकते, कोई भी बाहरी वहां पर जाकर प्रॉपर्टी परचेज नहीं कर सकता, कोई भी जाकर वहां पर सेटल नहीं हो सकता। आप देश के दूसरे हिस्सों में जाकर सेटल हो सकते हैं, लेकिन 35 कैपिटल ए क्या करता था, रेस्ट्रिक्ट करता था जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में। और यह आधार भी दिया गया Supreme Court के अंदर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कि 35 कैपिटल ए ये क्या करता था, जो इंटीग्रेशन है उसको क्या करता था, रेस्ट्रिक्ट करता था। क्योंकि जब यहां से मूवमेंट नहीं हो पाएगी तो इंटीग्रेशन कैसे हो पाएगा, कल्चरल एक्सचेंज कैसे हो पाएगा। तो इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी था 35 कैपिटल ए को भी हटाना एंड आपके 370 को भी हटाना। और मैंने आपको बताया कि ये अभी Supreme Court में सुनवाई चल ही रही है, अभी फाइनल आउटकम नहीं आया, लेकिन मुझे लगा कि आपको ये चीजें पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने बहुत सारी चीजें आपके साथ डिस्कस करी हैं। तो इन शॉर्ट क्या है, मैं फिर एक बार रिकैप कर दूं। 2019 के अंदर में जम्मू एंड कश्मीर से जो के लिए जो स्पेशल स्टेटस 370 उसको रिमूव किया गया, 35 कैपिटल ए को भी रिमूव किया गया, और क्या किया गया, उसको जम्मू एंड कश्मीर को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, एक लद्दाख के अंदर में और एक जम्मू एंड कश्मीर, ये दोनों के दोनों यूनियन टेरिटरी हैं। तो इसी को लेकर अभी क्या Supreme Court के अंदर में चैलेंज चल रहा है। अब आपके लिए एक ओपन एंडेड डिस्कशन, आप 370 का रिमूवल किस प्रकार से देखते हैं, आप जरूर कमेंट करिए। पहली बात, क्या आपको ऐसा लगता है कि 370 के रहना सही मायने में इंडिया के अंदर में जम्मू कश्मीर के इंटीग्रेशन को रोक रहा था? ये दोनों क्वेश्चन का कमेंट करके जरूर आंसर दीजिएगा। I hope आप सभी ने वीडियो को जरूर एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो को एंजॉय किया है तो वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।